हेलो स्टूडेंट, आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है कि आप सब बहुत ही बेहतर होंगे। तो आज के हम इस वीडियो में फिजिक्स का जो है ऑब्जेक्टिव करेंगे बहुत ही आसान तरीका से और बहुत मज़ा आने वाला है। तो फिजिक्स का चैप्टर नंबर वन जो यहाँ पे दिख रहा है, प्रकाश का परावर्तन, इसके जो है ऑब्जेक्टिव ट्वेंटी ऑब्जेक्टिव करेंगे और बहुत ही आसान तरीका से और बहुत अच्छा भी लगेगा। जैसे कि इसमें आपको टिक मारना है, जो अच्छा होगा वो हरा कलर से हो जाएगा, जैसे करोड़पति में होता है वैसा ही इसमें होने वाला है। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद जो है जो भी क्वेश्चन आएगा वो आपके क्रैश कोर्स इसी जो है चैनल पर मिलने वाला है। तो पहले कहता है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं। तो प्रकाश के अपवर्तन आप लोग जानते हैं कितने नियम हैं, दो नियम हैं। तो दो पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो जो है राइट रहेगा ऑप्शन, तो सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता होगी। तो जब एक मीटर फोकस दूरी वाले अगर उत्तल लेंस होंगे तो यहाँ पे देखने को ऑप्शन चार मिल रहा है, पर उसमें सही ऑप्शन होगा वन डी। ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका प्रयोग होता है? उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण का, उत्तल दर्पण का, या जो है अवतल लेंस का, या उत्तल लेंस का। तो इसके लिए जो है आपको समय मिल रहा है, फटाफट जो है बताते चलिए। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है सही होगा कौन सा, उत्तल लेंस, यानी डी, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, जैसे कि क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पर प्रकाश की किरणों को समूह को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में है प्रकाश स्रोत, ऑप्शन बी में है किरण पुंज, ऑप्शन सी में है प्रदीप्त और ऑप्शन डी में है प्रकिरण। तो ऑप्शन जो है यहाँ पे बी सही होता है, प्रकाश के किरणों के समूह को हम लोग किरण पुंज कहते हैं। क्या कहते हैं? किरण पुंज, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, लेंस के लेंस में कितने फोकस होते हैं? तो लेंस में जो होता है आपका दो फोकस होता है। तो आप लोग भी यहाँ पे ध्यान से देखिएगा कितना होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन दो सही होगा, ऑप्शन ए जो है सही है यहाँ पे, क्योंकि दो उसी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे छठा नंबर क्वेश्चन कह रहा है गोलीय दर्पण का भाग नहीं है। तो गोलीय दर्पण का भाग इसमें से जो है ऑप्शन सी आपको जो दिख रहा है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे इसको जो है आप लोग को करके बताना है कि इसमें से कौन सा सही होगा, क्योंकि इसमें से दो ऐसा आपको लगता होगा कि नहीं है, लेकिन है इसमें से एक ही। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है? देखिए मोटर कार के जब साइड मिरर के बात करेगा तो उसमें दूसरा होता है, लेकिन हेडलाइट में जो बात करेगा जिससे हम लोग को प्रकाश निकल करके दिखाई देता है आगे जो लगा रहता है, तो उसमें कौन सा जो है दर्पण लगा होता है, ये हमें बता देना है। तो उसमें कौन सा दर्पण लगा रहता है? तो उसमें लगा रहता है आपका अवतल दर्पण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ओर बढ़ते हैं। काल्पनिक प्रतिबिंब होता है, तो काल्पनिक प्रतिबिंब हमेशा कैसा होता है? हमेशा सीधा होता है, यानी ऑप्शन ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? तो याद रखना है आपको कि जहाँ जी दाढ़ी के बात आए या कुकर के बात आए तो वहाँ पे हमेशा याद रखना है क्या चीज़? अवतल दर्पण। क्या? अवतल दर्पण। तो ऑप्शन सी इसमें राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दस नंबर। दस नंबर क्वेश्चन में कह रहा है किसी दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा होता है, यानी कौन से दर्पण में वस्तु से बड़ा जो है प्रतिबिंब बनता है ये हमें बताना है। तो अवतल में ही वस्तु से बड़ा जो है प्रतिबिंब बनता है, तो इसलिए ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुरल सरल सूक्ष्म में किसका प्रयोग होता है? जो सरल सूक्ष्मदर्शी होता है उसमें किसका प्रयोग होता है? तो उससे जो है, क्योंकि हम लोग को ऑब्जेक्ट को बड़ा देखना होता है, हमारे आँख से जो छोटा होता है उसको बड़ा देखने के लिए हम लोग प्रयोग करते हैं उसमें उत्तल लेंस का। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा होती है, तो उत्तल लेंस की हमेशा फोकस दूरी पॉजिटिव होती है। उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा पॉजिटिव होती है। यदि किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ तथा वक्रता त्रिज्या आर हो तो तब एफ बराबर आर बाई टू फार्मूला आपको याद होना चाहिए। फोकस बराबर क्या होता है? त्रिज्या बट्टा दो, ठीक है, दो भाग में बांट दीजिएगा तो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, यानी अगर लेंस बना रहे हैं तो इसमें से कौन सा प्रयोग है जिसको उसमें यूज में नहीं लिया जा सकता है, तो लेंस बनाने में मिट्टी का यूज नहीं किया जाता है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, लेंस की क्षमता को होती है, तो लेंस की क्षमता क्या होती है दोस्तों? लेंस की क्षमता होती है डायोप्टर। यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दर्पण द्वारा प्रतिबिंब सीधा एवं छोटा होता है? तो दर्पण द्वारा, किस दर्पण द्वारा सीधा और छोटा होता है? तो उत्तल दर्पण में छोटा होता है। अगर एक भी पहलू आपको याद होगा तो आप लगा सकते हैं सही जवाब। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सोलर कुकर में प्रयोग किया किया जाता है, तो आप लोग जानते ही हैं, इससे पहले ही हम बताए थे कि सोलर कुकर में आपका क्या अवतल दर्पण या हेडलाइट के बारे में, गाड़ी के हेडलाइट के अगला बारे में बोले तो अवतल दर्पण ही लगाइएगा, लेकिन साइड मिरर के बारे में बात करेगा तो उत्तल हो जाता है, ठीक है। गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को दर्पण कहा जाता है, तो गोलीय दर्पण के केंद्र को जो है केंद्र को डैश कहा जाता है, यहाँ पे दिया है, तो हम लोग उसे कहते हैं क्या चीज़, ध्रुव कहते हैं। ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे 19 नंबर 19 नंबर क्वेश्चन को आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि कौन सा ऑप्शन सही है, कि ताकि आपको भी पता चले कि टेस्ट दे रहे हैं तो अच्छा है या नहीं है। और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं, जल का अपवर्तनांक होता है तो आप लोग एक अपवर्तनांक का आपका बुक में है उसको जो टेबल है याद कर लीजिएगा। यहाँ पे ऑप्शन जो है जल का अपवर्तनांक 1.33 जो है ऑप्शन बी राइट आंसर है। तो चलिए अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि रोज़ शाम को आपको 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस चैनल पर मिलेगा और उसके बाद क्रैश कोर्स चालू होने वाला है नवंबर में, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।